आज के वीडियो में मैं लेकर आई हूँ Agatha क्रिस्टी सीरीज़ की एक और दमदार कहानी। ये एक लॉन्ग स्टोरी है, the girl in the train. कहानी तो अच्छी होने ही वाली है क्योंकि कहानी है Agatha क्रिस्टी द्वारा लिखी हुई, इसीलिए पहले ही वीडियो को लाइक कर दीजिए और अगर हाँ आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल, जिससे आपको ऐसी ही मज़ेदार कहानियाँ सुनने को मिलती रहें। तो शुरू करते हैं कहानी की summary मेरी यानी गरिमा की आवाज़ में। The girl in the train. कहानी की शुरुआत होती है जब एक जॉर्ज रोलैंड नाम का एक आदमी है, एक नौजवान है जो अपने अमीर अंकल के साथ उनके घर में रहता है। उसके पास जो भी पैसा है वो उसके अंकल का ही दिया हुआ है। उसके अंकल चाहते हैं कि जॉर्ज उनके बिजनेस में उनकी मदद करे, लेकिन जॉर्ज को तो अय्याशी वाली ज़िंदगी पसंद है, आरामदायक ज़िंदगी पसंद है। इसी तरह वो अपने फ्रेंड्स के यहाँ अक्सर पार्टीज़ में भी जाता रहता है। उस रोज़ कुछ ऐसा हुआ कि जो जॉर्ज की अय्याशी भरी ज़िंदगी थी वो पल भर में ही ख़त्म हो गई। दरअसल जॉर्ज को पार्टी से आने में काफ़ी देर हो गई। रात को वो अपने फ्रेंड के घर पे ही सो गया। सुबह उसने जो लिया हुआ था नशा, इतना ड्रिंक किया था रात में, उसका हैंगओवर था, तो अंकल के घर पहुंचते पहुंचते उसे बारह बज गए। उसके अंकल चार घंटे से उसका अपने ऑफिस में इंतज़ार कर रहे थे। उनका गुस्सा जॉर्ज के ऊपर फूट गया। एक तो अंकल को गाउट की प्रॉब्लम थी जिससे वो परेशान भी रहते थे और थोड़ा वह चिड़चिड़े भी हो गए थे सारा काम खुद संभालते संभालते। उन्होंने जॉर्ज को काफ़ी खरी खोटी सुना दी कि जॉर्ज सिर्फ महंगे कपड़े पहनने का शौक़ रखता है और जो बेतुकी सी पोयम वह लिखा करता है उससे कोई भी पैसे वो नहीं कमा पाएगा। जॉर्ज को भी अपने अंकल की बात बहुत दिल पे लग गई और उसने डिसाइड कर लिया कि वह ज़िंदगी में कुछ करके रहेगा, लेकिन मेहनत वो तो जॉर्ज से हो नहीं सकती। इसलिए जॉर्ज हमेशा ऐसे ईजी रास्ते ढूंढता रहता है जिससे प्रसिद्धि और पैसा उसे मिल जाए। वह अपना सामान पैक कर लेता है और नक्शे पर वह देखने लगता है कि लंदन के आसपास कौन सी ऐसी जगह है जहां वह जा सकता है। तब उसे एक जगह दिखाई देती है जिसका नाम है रॉलैंड कैसल। अब ये जो जगह है ज़्यादा पॉपुलेटेड नहीं है। इसे लगता है ये अपने वेल ड्रेसिंग सेंस से, अच्छी इंग्लिश से सबको इम्प्रेस कर देगा और फिर वहाँ पे लोग उसे मेयर के लिए इलेक्ट कर लेंगे, तब इसे प्रसिद्धि और पैसा दोनों मिल जाएगा। यही बातें सोच के ये सामान पैक करता है और ट्रेन के फर्स्ट क्लास का टिकट लेके ये कंपार्टमेंट में बैठ जाता है। ट्रेन मूव होने ही वाली थी तभी एक लड़की घबराई हुई सी उस कंपार्टमेंट में आती है और वह उसे कहती है कि जल्दी से उसे कहीं पे छुपा ले, उसके अंकल उसका पीछा कर रहे हैं। इसे समझ में नहीं आता जॉर्ज को इतनी जल्दीबाजी में क्या करे, तो इसे इशारा करता है कि सीट के नीचे छुप जाओ। जिस सीट पे जॉर्ज बैठा था उसी के नीचे लड़की छुप जाती है और ये अपना ब्रीफ केस उसके आगे रख देता है। तभी उसके घबराए हुए अंकल भी ट्रेन पे चढ़ते हैं। वह पूछते हैं कि अभी मेरी भतीजी यहाँ पर आई है, तुमने उसे देखा है? जॉर्ज पेपर पढ़ने का बहाना करता रहता है। वो ऐसा शो करता है कि उसने उस आदमी की बात सुनी ही नहीं।
अब वो अंकल गुस्से में आ जाते हैं, कहते हैं तुमने मेरी भतीजी के साथ क्या किया, मैंने अपनी आंखों से देखा है कि अभी वो इस कंपार्टमेंट में घुसी थी। तब जॉर्ज खूब तैश में आ जाता है, उनको उल्टा सीधा बोलता है और रेलवे के गार्ड को बुला लेता है। कहता है कि देखो ये आदमी मुझे जो है इस तरह से उल्टी सीधी बातें कह रहा है। गार्ड जो है उसे ट्रेन किया गया था कि हमेशा वेल ड्रेस जो अच्छी इंग्लिश स्पीक करे वही आदमी सच बोलता है। यहाँ पर Agatha क्रिस्टी ने कटाक्ष किया है उस ज़माने में कि जो वेल ड्रेस्ड होते थे, अच्छी इंग्लिश बोलते थे, उन्हीं को फेवर मिलता था। गार्ड भी फेवर करता है जॉर्ज का और तुरंत उस अंकल को ट्रेन से उतार देता है। ट्रेन मूव कर जाती है। अब वो लड़की जो थी, जो चढ़ी थी उस ट्रेन में, वो बाहर निकलती है। उसके पूरी ड्रेस पे धूल लग गई है। जॉर्ज उसे ड्रेस साफ़ करने में मदद करता है। फिर जॉर्ज ध्यान देता है कि वह लड़की तो बेहद खूबसूरत है और जॉर्ज को उसको पहली ही नज़र में प्यार हो जाता है। जॉर्ज उससे उसका नाम पूछता है, उसका नाम था एलिज़ाबेथ। बातें आगे बढ़ती हैं, ट्रेन मूव करती रहती है और जॉर्ज से वह पूछती है कि वो कहाँ जा रहा है। जॉर्ज उसके अंकल से परेशान था, इसीलिए वह कहता है एलिज़ाबेथ से कि लगता है तुम भी अपने अंकल से परेशान हो, अंकल लोग होते ही ऐसे हैं, सिर्फ परेशानी ही देते हैं। फिर वह बताता है उसे कि वह रॉलैंड्स कैसल जा रहा है। एलिज़ाबेथ चौंक जाती है कि उस जगह भला वो क्यों जा रहा है। एलिज़ाबेथ कहती है कि वो तो अपने अंकल से बचने के लिए किसी भी ट्रेन में चढ़ गई थी, उसके पास टिकट भी नहीं था, इसीलिए अगला स्टेशन आते ही वह उतर जाएगी और वापस लंदन चली जाएगी। जॉर्ज बड़ा दुखी हो जाता है, वह एलिज़ाबेथ को पसंद करने लगा था। ट्रेन जब अगले स्टेशन पर रुकती है, एलिज़ाबेथ उतर जाती है। जॉर्ज को लगता है ऐसा कि ये कोई फिल्म का सीन है और वह हीरो है और एलिज़ाबेथ जो है वो कोई डिटेक्टिव जैसे होती ना गर्ल्स की कुछ सीक्रेट छुपाई हुई हैं, काश ऐसा होता और जॉर्ज किसी तरह उसकी मदद कर सकता। वह बार बार एलिज़ाबेथ से कहने लगता है कि क्या वह किसी तरह उसकी मदद कर सकता है। एलिज़ाबेथ कहती है कि ठीक है। वह स्टेशन पे खड़ी हो जाती है और कहती है कि एक छोटा सा ब्राउन कलर का पैकेट होता है, बोलती कि इसमें बहुत ही सीक्रेटिव चीज़ है, इसको तुम संभाल के अपने पास रख लो। फिर वहीं पर स्टेशन पे एक आदमी खड़ा होता है जिसने हल्के रंग का ओवरकोट पहना था और वह देखने में बहुत ही मिस्टीरियस टाइप का आदमी लग रहा था। उसकी काली काली दाढ़ी थी और छोटी सी मूछ थी। ये कहती है एलिज़ाबेथ जॉर्ज से कि वो आदमी जहाँ भी जाएगा तुम उसका ध्यान रखना, उसका पीछा करना और तुम्हें क्या आगे करना है इसका इसके इंस्ट्रक्शंस तुम्हें मिलते रहेंगे। जॉर्ज को बड़ा इंटरेस्टिंग लगता है कि कुछ कारनामा वो अंजाम देने वाला है। एलिज़ाबेथ तो वहीं स्टेशन पर रह जाती है और जॉर्ज का सफ़र बीतता है उस आदमी की निगरानी करने में। हर स्टेशन पे जॉर्ज की नज़र रहती थी कि कहीं वह मिस्टीरियस आदमी स्टेशन से उतर तो नहीं गया। पोर्ट्समाउथ नामक एक स्टेशन पे वह मिस्टीरियस आदमी उतरता है। जॉर्ज भी वहीं उतर जाता है। वह आदमी एक सस्ता सा होटल लेके रुक जाता है। जॉर्ज भी उसके कमरे के बगल वाला कमरा लेके ठहर जाता है। डिनर के समय भी जॉर्ज ऐसा टेबल चूज़ करता है जो उस आदमी के करीब हो, जिससे वह उस पर नज़र रख सके।
फिर वह आदमी अचानक उठता है और बाहर चला जाता है। जॉर्ज उसका पीछा करता है। वह पोर्ट्समाउथ शहर की गलियों से होते होते बहुत लंबा चक्कर लगाता है। जॉर्ज उसका पीछा करते करते थक जाता है, लेकिन पीछा करना नहीं छोड़ता। एलिजाबेथ से किया हुआ वादा उसे किसी कीमत पे भी पूरा करना था। वो आदमी काफ़ी दूर तक टहलता है और वापस आ जाता है। फिर अपना ओवरकोट उतार के वहीं टांग देता है होटल में आके। जॉर्ज सोचता है कि अरे कोई ट्रैप तो नहीं था कि बेवकूफ़ी में मैंने इसका पीछा किया और कहीं वो ब्राउन कलर का जो पैकेट है वो कहीं चोरी तो नहीं हो गया। ये भाग के जाता है अपने रूम में, देखता है पैकेट ठीक से वहीं पे रखा हुआ है। जब ये नीचे उतर रहा था तो ये देखता है कि वो जो मिस्टीरियस आदमी है वो वहीं पर बैठा ड्रिंक ले रहा है। तभी अनाउंसमेंट होती है एक लेडी के वॉइस में कि जॉर्ज को मिलने के लिए दो जेंटलमैन आए हुए हैं। जॉर्ज सोचता है कि हो ना हो या वही अंकल होगा जो ट्रेन में उसे मिला था और वह फिर से अपनी भतीजी के बारे में उससे पूछेगा। लेकिन जॉर्ज जब जाता है ऑफिस में तो जो दो लोग थे उन्हें जॉर्ज नहीं जानता था। इसमें से एक यंग लड़का था और एक थोड़ा सा अधेड़ उम्र का आदमी था। दोनों उससे देखते ही पूछने लगते हैं कि तुमने हर हाइनेस के साथ क्या किया। जॉर्ज असमंजस में पड़ जाता है, हर हाइनेस मतलब कौन, क्या एलिजाबेथ? तो उसमें से एक आदमी कहता है हर हाइनेस यानी कि grand duchess Anastasia Sophia Alexandra Mary Helena Olga Elizabeth of Catonia. इतना लंबा नाम सुन के जॉर्ज का सर घूम जाता है। वह कहता है वह कैटोनिया नाम की किसी भी लड़की को नहीं जानता। सब कहते हैं कि नहीं, उन्हें खबर मिली है कि जिस ट्रेन के कंपार्टमेंट में वो सफ़र कर रहा था जॉर्ज, उसी में कैटोनिया को भी घुसते हुए देखा गया है। अब जॉर्ज को शक होता है कि क्या एलिजाबेथ हर हाइनेस मीन्स कोई प्रिंसेस है। अब यहाँ पर ये दोनों आपस में लड़ने लगते हैं। ये बहुत ही कॉमिक सीन है। वो जो यंग आदमी था और जो अधेड़ उम्र का आदमी पूछताछ करने के लिए आया था, दोनों ये बहस करते हैं कि गलती किसकी थी जो वो हर हाइनेस मिसिंग है। दोनों एक दूसरे को पंचेस मारने लगते हैं और ज़मीन पर लोट के लड़ाई होने लगती है। जॉर्ज ये सब देखकर ऊपर की तरफ जाता है। जॉर्ज देखता है कि वो जो मिस्टीरियस आदमी था वो पहले ही ऊपर बालकनी में खड़े होकर ये सब नज़ारा देख के हंस रहा है। जॉर्ज अब अपने रूम में चला जाता है। मिस्टीरियस आदमी का पीछा करते करते वो इतना थक चुका था कि उसे ज़ोरों की नींद आ रही थी। लेकिन वो सोए कैसे? अगर वो सोया और वह आदमी रात में कहीं चला गया फिर क्या होगा? अब ये एक प्लान बनाता है। ये एक थ्रेड लेता है और स्टैम्प से उसे उस आदमी के दरवाजे पे चिपका देता है। फिर वह थ्रेड खींचते हुए अपने कमरे में लाता है और जो बेल लगी रहती है कमरे में जिससे कॉल कर सकते हो आप वेट्रेस को, उसमें बांध देता है। अगर वह आदमी अपना दरवाज़ा खोलेगा तो ये बेल बजेगी। इसके बाद जॉर्ज सो जाता है। रात के तकरीबन बारह बजे होंगे जब वह बेल हल्की सी बजती है। जॉर्ज हड़बड़ा के उठता है और भागता है। देखता है वह मिस्टीरियस आदमी अपने कमरे से निकल के बाथरूम की तरफ जा रहा है। हालांकि एक बाथरूम उसके कमरे के ठीक सामने भी था, लेकिन वह दूर वाले बाथरूम की तरफ जाता है।
जॉर्ज की होल से झांकने लगता है अंदर कि वह बाथरूम में क्या कर रहा है। वह आदमी बाथरूम में जाता है और टाइल्स के पीछे कोई कागज़ छुपाने लगता है। फिर वह बाहर आता है, जॉर्ज छुप जाता है और उसके जाने का इंतज़ार करता है। जब वह आदमी चला जाता है तो जॉर्ज जाता है बाथरूम में देखने के लिए कि उसने क्या छुपाया है। वहाँ पर उसे एक चिट्ठी मिलती है। चिट्ठी जॉर्ज अपनी पॉकेट में रख लेता है और वापस अपने रूम में आता है। लेकिन जॉर्ज एक ट्रैप में फंस चुका था। जब ये पीछा करने गया था उस आदमी का तो कोई इसके रूम में आया था और पूरे रूम की तलाशी ली थी। पूरा सामान तितर बितर था। जॉर्ज बाहर निकलता है, जो वेट्रेस थी वो रूम की सफाई कर रही थी। वह उससे कहता है कि क्या उसके रूम में कोई आया था, लेकिन वेट्रेस ने तो किसी को भी आते हुए नहीं देखा। जॉर्ज रूम में आके सो जाता है। सुबह जब उसकी नींद खुलती है तो बाहर कुछ हल्ला है कॉरिडोर में। ये बाहर निकलता है। जो वेट्रेस थी वो परेशान है क्योंकि बहुत देर से वह बेल बजा रही है बगल वाले रूम की जहाँ पे वो मिस्टीरियस आदमी रुका था, लेकिन कोई दरवाज़ा नहीं खोल रहा। वह परेशान है कि आखिर दरवाज़ा क्यों नहीं खुल रहा। जॉर्ज भागता है अपने रूम में देखने के लिए कि वह जो ब्राउन पैकेट उसने दिया था एलिजाबेथ ने, वह इंटैक्ट है या नहीं, लेकिन देखता है कि ड्रेसिंग टेबल पर वह पैकेट खुला पड़ा है। जॉर्ज देख के बहुत चौंक जाता है। जब वो उस पैकेट को देखता है कि उसके अंदर क्या था तो छोटी सी एक डिब्बी थी प्लास्टिक की और उसके अंदर वेडिंग रिंग थी। वेडिंग रिंग के अंदर ज़्यादातर उस कपल का नाम लिखा होता है जिनकी शादी होने वाली थी, लेकिन उस वेडिंग रिंग के अंदर कुछ भी नहीं लिखा था। जॉर्ज का सर चकरा जाता, उसे लगता है कि वह किस चक्रव्यूह में फंस गया। तभी उसे याद आता है कि वह मिस्टीरियस आदमी का कमरा आखिर लॉक्ड क्यों है, कहीं वह कहीं चला तो नहीं गया। अब उसे लगता है कि वो किसी भी तरह पता कर ले क्या हुआ है उस आदमी के साथ। इसीलिए वो जब बाहर विंडो के बाहर पैरापेट होता है, छोटी सी पैसेज जैसी पतली सी रेलिंग जैसी जगह होती है, उस पर वह खड़ा होके और धीमे धीमे बाहर ही बाहर दूसरे रूम में पहुंच जाता है। बहुत डरता है वो ये काम करने में, लेकिन जब ये दूसरे रूम में जाता है और खिड़की से अंदर जाता है तो देखता है कि वो रूम एकदम खाली पड़ा है, लेकिन अलमारी के अंदर से कुछ आहट आ रही है। ये अलमारी खोलता है तो उसके अंदर एक आदमी बैठा हुआ है जिसके मुंह पे टेप लगा है और उसके हाथ पैर रस्सी से बंधे हुए हैं। ये आदमी कौन है, जॉर्ज उसे नहीं जानता। वो उसकी पट्टी हटाता है, हाथ पैर खोलता है। वो आदमी दरअसल इंस्पेक्टर जेरल्ड थे स्कॉटलैंड यार्ड से। वह उसे बताते हैं कि वह जो मिस्टीरियस आदमी है दरअसल वो अंडरवर्ल्ड का बहुत बड़ा डॉन है। उसका नाम मार्डन बेरी है। और जब जिसने देखा जॉर्ज को कि वह उसके पीछे पीछे सड़कों पे जा रहा है, तब इंस्पेक्टर जेराल्ड को शक हो गया जॉर्ज के ऊपर कि हो ना हो ये आदमी उससे मिला हुआ है। इंस्पेक्टर बताते हैं जॉर्ज को कि ये जो मार्डनबरी नाम का ये जो क्रिमिनल है ये बहुत सफाई से क्राइम करता है और इसका साथ देती है एक लड़की जो अक्सर ट्रेन में सफ़र करती है और बहुत सफाई से क्राइम को अंजाम देती है। उसका नाम बेटी ब्राइट आइज है। अब जॉर्ज को याद आती है एलिज़ाबेथ। कहीं एलिज़ाबेथ ने उसे बेवकूफ़ तो नहीं बनाया था? कहीं वो इस क्रिमिनल की गर्लफ्रेंड या जो लड़की उसके संग काम करती है वो तो नहीं थी? क्या ही वो बेटी ब्राइट आइज तो नहीं? वह सारी आप बीती बता देता है इंस्पेक्टर को कि किस तरह एलिज़ाबेथ उसे मिली और ब्राउन पेपर का पैकेट दिया था। पूछता है इंस्पेक्टर कि क्या वो बाथरूम में जो कागज़ उसे मिला था, जो जॉर्ज ने अपने पास रखा था, वह उसे दिखा सकता है। जॉर्ज ने वह पेपर पढ़ा था, वह कहता है ये तो एक लव लेटर है। जब इंस्पेक्टर उसे देखता है तो कहता नहीं, ये एक लव लेटर नहीं है, ये कोड भाषा है जिसमें जो पार्ट्स माउथ जिस जगह पे इन लोग आए हुए हैं वहाँ का जो डिफेंस सिस्टम है उसकी पूरी जानकारी दी गई है। अब जाने अनजाने जॉर्ज ने बहुत बड़ी मदद की थी पुलिस की, क्योंकि एक बहुत बड़ा कोई क्राइम होने वाला था जो डिफेंस से रिलेटेड था, वो होने से बच गया था। जॉर्ज बहुत भारी मन से वापस ट्रेन में बैठ के लौटने लगता है लंदन। उसे बार बार लग रहा था कि जहाँ जाने वो सस्पिशियस लड़की कौन थी, वह एलिज़ाबेथ तो नहीं थी, या तो वो प्रिंसेस कैटोनिया थी और या तो फिर वो बेटी ब्राइट आइज थी, लेकिन इसका जवाब कौन देगा। खैर, जॉर्ज न्यूज़पेपर पढ़ने लगता है। पेपर में छपा था कि एक दिन पहले बड़ी रोमांटिक वेडिंग हुई है जिसमें रोनाल्ड गेग नाम का एक बहुत अमीर शख्स है, नामी गिरामी अच्छे ख़ानदान का, उसकी शादी हुई है ग्रैंड डचेस एनेस्थीसिया ऑफ कैटोनिया से। अभी वही ग्रैंड डचेस थी जिसकी खोज वो लोग कर रहे थे। जब ये न्यूज़ पढ़ता है जॉर्ज तो उसको समझ में ही नहीं आता कि उसके साथ हो क्या रहा है। तभी गाड़ी के स्टेशन पे रुकती है और उसमें चढ़ती है एलिज़ाबेथ, वही मिस्टीरियस लड़की जिसने जॉर्ज को परेशान कर रखा था। वह जॉर्ज को देख के मुस्कुराती है। जॉर्ज उससे कहता है पहले तुम मुझे ये बता दो कि तुम प्रिंसेस कैटोनिया हो या फिर बेटी ब्राइट आइज। एलिज़ाबेथ हंसने लगती है। एलिज़ाबेथ कहती है कि इन दोनों में से वो कोई भी नहीं है, उसका पूरा नाम तो एलिज़ाबेथ गेग है और उसका सगा भाई है जिसने उस प्रिंसेस, उस डचेस से शादी की है जिसकी खबर पेपर में छपी है। दरअसल इसका जो भाई था वो प्यार करता था प्रिंसेस एनेस्थीसिया से, लेकिन एनेस्थीसिया के जो अंकल थे वो इस शादी के ख़िलाफ़ थे। इसीलिए इस एक तरह से एलिज़ाबेथ अपनी सिस्टर इन लॉ होने वाली भाभी की मदद कर रही थी भागने में। ये दोनों एक टैक्सी में बैठे थे, लेकिन उनका जो अंकल था वो लगातार इनका पीछा कर रहा था। तब एलिज़ाबेथ एक आइडिया लगाती है, वो हैट बदल लेती है एनेस्थीसिया से अपनी। अब जब ये हैट बदल के उस स्टेशन पे उतरती है तो उसके अंकल को लगता है एनेस्थीसिया के कि एनेस्थीसिया ही स्टेशन पे उतरी है, जबकि एनेस्थीसिया तो टैक्सी से सीधे निकल गई थी आगे अपनी शादी वाली जहाँ पे उसकी जगह शादी होने वाली थी।
इधर ये आके छुप जाती है और अंकल इसके पजल्ड हो जाते हैं कि यहाँ पर एनेस्थेसिया ही छुप गई। वह बता देते हैं पोर्ट्समाउथ में जब उतरता है जॉर्ज की वहीं पर उसने क्या कर दिया है प्रिंसेस के साथ, इसीलिए इससे पूछताछ करने के लिए वो लोग आ जाते हैं। और वो जो मिस्टीरियस आदमी था, दरअसल वो तो ऐसे ही इसने एक प्रैंक खेला था एलिजाबेथ ने। बार बार जॉर्ज उससे पूछ रहा था कि वह उसकी मदद कैसे करे कैसे करे। तब उसे जो भी आदमी स्टेशन पे खड़ा दिखाई दिया, इसने कहा कि तुम इसका पीछा करना। और रही वो अंगूठी, दरअसल ये शादी की अंगूठी थी, वेडिंग रिंग थी, जो गिफ्ट करना चाहती थी एलिजाबेथ एनेस्थेसिया को, लेकिन हड़बड़ी में उस दिन वो अंगूठी इसी के पास रह गई। अब शादी तो हो चुकी है तो यह अंगूठी तो अब बेकार थी। एलिजाबेथ ने उस दिन जॉर्ज को, जो जॉर्ज ने उसकी मदद की थी, उसके बदले वह अंगूठी उसे गिफ्ट के रूप में दे दी थी, लेकिन साथ में ये एक प्रैंक भी खेला था कि तुम्हें आगे के इंस्ट्रक्शंस मिलेंगे। जॉर्ज को अपनी लाइफ में एक्साइटमेंट चाहिए थी और कुछ एडवेंचरस करना था जो उसे इस केस में मिल गया था। दोनों हंसने लगते हैं। जॉर्ज कहता है एलिजाबेथ से, लेकिन अभी ये अंगूठी वेस्ट नहीं जाएगी। उसे पता है उसके अंकल कैसे खुश होंगे। दरअसल जॉर्ज के जो अंकल थे वो दिखावे में बहुत विश्वास करते थे। जॉर्ज कहता है कि जब उनको मालूम पड़ेगा कि जॉर्ज को एक ऐसी लड़की पसंद आई है जो बहुत ऊंचे खानदान से ताल्लुक़ रखती है, तो झट से उन दोनों की शादी करा देंगे और जॉर्ज को भी अपना लेंगे। एलिजाबेथ कहती है, लेकिन क्या तुम सिर्फ अंकल को खुश करने के लिए शादी कर रहे हो? तब जॉर्ज एलिजाबेथ से कहता है कि नहीं, पहली नज़र में एलिजाबेथ से उसको प्यार हो गया था, इसीलिए तो वो इसने इतने चक्कर काटे कि किसी तरह एलिजाबेथ उससे खुश हो जाए और उसे शादी करने को हाँ कर दे। दोनों अंत में शादी करने के लिए राज़ी हो जाते हैं और खुशी-खुशी लंदन वापस लौट जाते हैं। कहानी आपको कैसी लगी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। कहानी बहुत इंटरेस्टिंग थी, साथ में इसमें कॉमेडी का पंच भी था। Thanks for listening, bye for now.